मैं कोशिश करता हूँ हल्की बात नहीं करने की। इस वक्त बहुत सारी हल्की बातें हो रही हैं, मेरे बारे में हो रही हैं। स्टूज बना दिया, चमचा बना दिया किसी ने, भक्त बना दिया किसी ने, किसी ने बोल दिया कि बैकडोर से फंडेड है, किसी ने बोल दिया प्रोपेगेंडा फ़िल्म है, पैसे ले रहा है Vivek Oberoi बीजेपी से।
भक्त नहीं और तो कांग्रेस।
बहुत सारी हल्की बातें हो रही हैं, हल्की बातें मैं नहीं करता। और ये जो बातें हो रही हैं, ये अब समझ में आ रहा है कि पिछले पाँच साल नरेंद्र मोदी जी ने किस तरह से इतने आरोपों को झेला है, क्योंकि आरोप पे आरोप है लेकिन सबूत कहीं नहीं।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी प्रभु राम का जिक्र हुआ है, मंदिर का जिक्र हुआ है, तो उस पक्ष का भी जिक्र होना चाहिए। और ये सवाल मेरे दिल के बहुत करीब है, मैं आपको बहुत दिनों से ये सवाल पूछना चाह रही थी और एक मुसलमान होने के नाते मैं ये सवाल पूछूँगी। नरेंद्र मोदी का हिंदुस्तान के मुसलमानों से रिश्ता क्या है? मुसलमान बीजेपी पर भरोसा क्यों नहीं कर पाता है? क्या वजह है?
मैं एक अनुभव बताता हूँ। मनमोहन सिंह जी की सरकार ने एक सच्चर कमेटी बनाई थी और वो सच्चर कमेटी गुजरात आई थी। मैं मुख्यमंत्री था तो सच्चर कमेटी के सारे मेंबर्स बैठे थे, मेरी सरकार के सारे अफसर बैठे थे और वो अपना रिपोर्ट तैयार करे। तो उन्होंने मुझे प्रश्न पूछा कि मोदी जी, आपकी सरकार ने मुसलमानों के लिए क्या किया? तो मैंने उनको जवाब दिया था, मेरी सरकार ने मुसलमानों के लिए कुछ नहीं किया है और कुछ भी नहीं करेगा। और फिर मैंने कहा, लेकिन आगे सुन लीजिए, मेरी सरकार ने हिंदुओं के लिए भी कुछ नहीं किया है और हिंदुओं के लिए भी कुछ नहीं करेगी। मेरी सरकार गुजरात के सभी नागरिकों के लिए काम करती है और मेरी सरकार सब नागरिकों के लिए काम करेगी। मेरा मंत्र है सबका साथ सबका विकास। जब मैं कहता हूँ कि मैं 2022 तक हिंदुस्तान के एक भी परिवार ऐसा नहीं होगा जिसके पास अपना पक्का घर नहीं होगा। अब मुझे बताइए, क्या मुझे ये कहना चाहिए कि मैं मुसलमानों का पक्का घर बनाऊँगा, फिर यादव मिले तो कहूँगा तुम्हारा पक्का घर बनाऊँगा, दलित मिले तो कहूँगा। जी नहीं, मैं कहता हूँ मैं हिंदुस्तान के सभी लोगों के, जब मैं कहता हूँ मैं बिजली दूँगा हर परिवार को, हर परिवार मतलब हंड्रेड परसेंट। मैं कहता हूँ अठारह हजार गाँव जहाँ बिजली नहीं पहुँची है मैं पहुंचाऊँगा, मैंने पहुँचा दिया। फिर मैं नहीं पूछता वहाँ कौन जनसंख्या है। देश के शासकों ने ये अलगाववादी विचारों से मुक्त होना चाहिए।
देश को एक इकाई के रूप में, यूनिटी के रूप में देखना चाहिए और आगे बढ़ना चाहिए। और इसलिए मेरी सारी योजनाएँ सबका साथ सबका विकास इस मंत्र को लेकर के चल रही है और उसको मैं रिलीजियसली फॉलो कर रहा हूं।
तो आरोप लगेगा कि आप मोदी को मदद करने के लिए चुनाव में चुनाव से पहले ये फिल्म रिलीज कर रहे हैं।
बहुत ही फनी बात है यार, आप इतने सीनियर जर्नलिस्ट हो, आपको लगता है मुझ जैसा एक्टर इतनी छोटी सी फिल्म इतने बड़े आदमी को ना किसी की मदद चाहिए ना मदद हो सकती है। मोदी जी के नाम पे ये फिल्म इंस्पिरेशन क्रिएट कर सकती है। मोदी जी का नाम इतना बड़ा है, वो इतने बड़े हीरो ऑलरेडी हैं, उनको खुद को हीरो बनाने के लिए, हीरो दिखाने के लिए Vivek Oberoi की जरूरत नहीं है।
बहुत बहुत स्वागत है आपका जी न्यूज़ के स्टूडियो में।
बहुत बहुत धन्यवाद अदिति।
विवेक, ये जो रोल आपने जब लिया, सबसे पहले तो जब इस फिल्म का ट्रेलर आया तो मैंने ये अपने जहन में ये एक सवाल रखा हुआ था कि मैं विवेक से पूछूँगी why this, क्योंकि इसके साथ जो मुश्किलें आनी थी उसके लिए आप तैयार रहे होंगे।
<laughs> आई थिंक एक फिल्म में हमारे डायलॉग है कि जीतने का मजा तब आता है जब लोग आपके हारने का इंतजार करते हैं, और uh, मोदी जी की स्पिरिट भी उस बात में आ जाती है, क्योंकि उन पे जितनी उलझनें आई हैं उन्होंने वो सारों को फेस करके आज यहाँ पहुँचे हैं वो। तो great challenges make great man, तो हम तो छोटे छोटे चैलेंजेस डील कर रहे हैं।
तो Vivek Oberoi भक्त हैं कि एंटी नेशनल?
मैं देशभक्त हूँ, भक्त नहीं।
<laughs> Okay, you have your answers in place. हाँ
आ, नहीं, ये सवाल पूछा जा रहा है और बहुत सारे प्यारे प्यारे आरोप लगाए जा रहे हैं मुझ पर। अंग्रेजी में स्टूज, हिंदी में भक्त, बहुत मतलब बैकडोर प्रोपेगेंडा, खिलाया पिलाया लोगों ने इसको पैसे दिए हुए हैं, बहुत कुछ मतलब झेल रहा हूं मैं पिछले दो तीन महीनों से। और आरोपों का सिलसिला चल रहा है, लेकिन सबूत की किसी ने बात नहीं की अब तक। तो आई थिंक पॉलिटिकल फिल्म या पॉलिटिकल कैरेक्टर पे फिल्म बनाओ तो आपको एक विंडो मिल जाता है on what really happens in politics की आरोप लगा तो बाद में देखी जाएगी, प्रूफ हो ना हो।
हंगामा खड़ा करना हमारा मकसद है, तस्वीर बदले ना बदले। तो ये जो विवेक, ये जो रोल था ये आपके पास आया और पहले जब आ, सुनने में आया कि Vivek Oberoi नरेंद्र मोदी का किरदार प्ले करेंगे तो ऑब्वियसली हर किसी को ये लगा कि विवेक कैसे मोदी जैसे लगेंगे, वो उन, हाव, उनका हाव भाव, उनकी शक्ल, उनका तरीका बात करने का, तो आ, बहुत सारे नोशंस थे जिनको ब्रेक करके ये रोल करना पड़ा।
जी, बहुत मुश्किल भी था, क्योंकि जैसे अभी आपने कहा भक्त, बहुत कम ऐसे लोग हैं, मुझे लगता है हिंदुस्तानी पॉलिटिक्स में पहली बार ऐसा कोई शख्सियत है, ऐसी शख्सियत जिसे जिसके समर्थक अपने आप को छाती ठोक कर गर्व से भक्त कहते हैं। तो एक बहुत स्ट्रांग इमोशन इवोक होता है और उस शख्सियत को पर्दे पे लाना आप गलती नहीं कर सकते, आपको बहुत केयरफुल रहना पड़ता है बिकॉज आप लोगों के इमोशंस के साथ खेल रहे हैं। तो करीबन जब मुझे याद है हमने पहला लुक टेस्ट किया, सात घंटे कुर्सी में बैठा रहा, चार लोग उस पर काम करते रहे और खड़ा होकर दस सेकंड में मैंने कह दिया ये तो बिल्कुल बकवास है, ये वर्क नहीं कर रहा है। And we had to rip it off और फिर ऐसे पंद्रह लुक टेस्ट करने पड़े, तब जाके जो आप पोस्टर पे देख रही हैं वो ट्रांसफॉर्मेशन अचीव हुआ। हर दिन एक तपस्या थी शूटिंग की। अगर सात बजे सुबह की कॉल शिफ्ट है, आप आउटडोर पे हैं, तो छह घंटे पहले आपको मेकअप में जाना पड़ता था। तो यानी कि मैं बारह बजे रात को उठता था, नहा धोकर पूजा पाठ करके थोड़ा सा फ्रूट खा लेता था और कुर्सी में बैठ जाता था। और वो छह घंटे जो मेकअप चलता था, उसके बाद सात बजे की शिफ्ट में बारह घंटे शूटिंग करता था, अट्ठारह घंटे तो यही हो जाते थे। फिर वापस आके दो तीन घंटे की नींद मारो और फिर शूटिंग करो।
तो मतलब सिल्वर स्क्रीन पर नरेंद्र मोदी प्ले करने के लिए नरेंद्र मोदी जो असल ज़िंदगी में ज़िंदगी जीते हैं, कुछ वैसी ही मेहनत आपने की है।
बिल्कुल। मैं अपने डायरेक्टर उमंग कुमार को और हमारे प्रोड्यूसर संदीप सिंह को यही कह रहा था कि यार हम साठ दिन करके थक गए, ये शेड्यूल वो साठ साल से चला रहे हैं, पता नहीं कैसे करते हैं, कहां से ऊर्जा आती है उनको।
विवेक, ऑब्वियसली आपने कई मौकों पर कहा कि आपका कोई पॉलिटिकल इंक्लिनेशन नहीं है, आप एक एक्टर के तौर पर इस रोल को प्ले कर रहे हैं, लेकिन किसी भी बायोपिक में काम करना, किसी भी आ, किसी भी व्यक्ति, किसी भी शख्सियत के किरदार को बड़े पर्दे पर निभाने के लिए आपके मन में कन्विक्शन होना चाहिए कि आ, ये जो इसका इसकी इसका जो जीवन है, इसने अपनी जिंदगी में जो उपलब्धियां हैं, जो नाकामी है, उन सबसे मैं इत्तेफाक रखता हूं।
जी नहीं, जी बिल्कुल।
तो एक भक्त नहीं, एंटी नेशनल नहीं, एक एक आम आदमी के तौर पर आप नरेंद्र मोदी की ज़िंदगी से कितना इत्तेफाक रखते
तो इस इस जवाब के दो पहलू हैं। तो मैंने बखूबी, ऐसा मुझे बताया जाता है, स्क्रीन पर गैंगस्टर्स भी निभाए हैं, मैं उनसे इत्तेफाक बिल्कुल नहीं रखता, लेकिन जब किया है रोल स्क्रीन पर तो लोग कहते हैं यार आपसे अच्छा कोई गैंगस्टर प्ले नहीं करता है, ऐसा लोग कहते हैं।
हम्म नहीं रखते, बिल्कुल।
यहां मोदी जी के की जब बात आती है तो मैं उनसे इत्तेफाक से ज्यादा प्रेरित हूं।
हम्म
मुझे लगता है कि जिस तरह से उन्होंने अपनी जीवन जिया है, एक ऐसे देश में जहां पे आपको पॉलिटिक्स में उतरने के लिए एक बिजनेस की तरह पॉलिटिक्स को देखा जाता था कि तुम्हारी किसकी बैकिंग है, किसकी लॉबी है, तुम्हारी जात कौन सी है, तुम कौन से कम्युनिटी को बिलोंग करते हो, कौन सी माइनॉरिटी को बिलोंग करते हो, या फिर तुम कौन से पॉलिटिकल फैमिली को बिलोंग करते हो, तुम्हारा सरनेम क्या है, तुम्हारे पास पैसे कितने हैं, पीछे कौन से बिजनेस लॉबी तुम्हें बैक कर रही है, ये सब चीजों को परे करते हुए एक लड़का जो बचपन में वडनगर स्टेशन पर चाय बेचा करता था और स्कूल जाया करता था, इन सब चीजों को पीछे करते करते वो देश का प्रधानमंत्री नहीं, विश्व स्तर का लीडर बन गया, जहां पे आज कंधे से कंधा मिलाकर, आंख से आंख मिलाकर वो अमेरिका के प्रेसिडेंट से बात करता है, जापान के प्राइम मिनिस्टर से बात करता है या यूरोपियन लीडर्स से बात करता है, जहां उसे सराहते हैं लोग उस इंटरनेशनल स्टेज पे। अब पिछले पांच सालों में ऐसा हो गया है कि जब मैं अपने नीले कलर की पासपोर्ट निकालता हूं ना, it's a different sense of pride at an airport.
So you agree to the fact that uh, Narendra Modi has brought pride to the nation?
It's not uh, whether to agree or disagree, it's a fact. A fact को आप कैसे डिबेट कर सकते हैं मुझे पता नहीं।
यस, अगर आप आवाम में देखिए, जनता में देखिए, there is a sense of strong pride. आज जिस तरह से उन्होंने पाकिस्तान को करारा जवाब दिया है, ये नहीं हुआ है पिछले 40 सालों में, मैंने तो कभी नहीं देखा ये करारा जवाब। डरा दिया है जो हम हमेशा सोचते थे कि यार अंदर घुस के मारना चाहिए, इनके घरों में घुस के मारना चाहिए इनको, वो हो रहा है। अब उसको भी आप डिनाई कर सकते हैं, लोग कर भी रहे हैं डिनाई। लोग तो बहुत सारी चीजें डिनाई करते हैं और आरोप बहुत लगते हैं, तो मैं कहता हूं these are bad screenplays.
Okay okay. अगर इस फिल्म की बात करें तो क्या नरेंद्र मोदी की जिंदगी के हर पहलू को इस फिल्म में छुआ गया है? वो पहलू भी जो अमूमन दुनिया की नजर से बचकर रहते हैं, पर्दे में रहते हैं?
अब अदिति देखिए, जब हम ये फिल्म बना रहे थे तो एक बहुत क्लियर विचार था मन में कि हम एक इंस्पिरेशनल एंड एस्पिरेशनल स्टोरी बना रहे हैं, राइट? एक प्रेरणा की फिल्म बना रहे हैं, एक ऐसी फिल्म बना रहे हैं जहां पे जो मैंने आपसे दो मिनट पहले बात कही कि अगर आपके मन में देशभक्ति का जुनून है, अगर आप देश के लिए सचमुच कुछ करना चाहते हैं और आप पॉलिटिक्स को as a career, as a smart move नहीं देख रहे हैं, तो फिर आप कहीं भी पहुंच सकते हैं।
hmm.
यहां इसी डेमोक्रेसी में मेरिटोक्रेसी भी पॉसिबल है।
हम्म।
यहां पे सिर्फ आपका बाप का नाम नहीं, आपका काम भी चल सकता है। ये प्रूव कर सकते हैं, ये प्रूव कर सकते हैं हम इस फिल्म के जरिए, इस माध्यम से। और मैं चाह रहा हूं कि लोग देखें, इंस्पायर हों।
लेकिन विवेक, अगर कोई बायोपिक है तो उसमें आपकी जिंदगी के हर इन टोटलिटी एक व्यक्ति बनता है, तो उनकी निजी जिंदगी, उनकी शादी, उनका संन्यास लेना, क्या हम हर पहलू को छू रहे हैं?
है, बहुत सारी चीजें हैं, बहुत सारे पहलू हैं जिनको हम छू रहे हैं, आ, लेकिन वो पहलू जो मेरे प्रिंसिपल थॉट लाइन से इत्तेफाक रखते हैं, जैसे फॉर एग्जाम्पल जितने उनकी जिंदगी में कंट्रोवर्सीज आई, जितने उनको मुश्किलों का सामना करना पड़ा, जितने क्रिटिक्स को उनको फेस करना पड़ा, जितनी गालियां उनको खानी खानी पड़ी, इतने सालों से खा रही हैं, खा रहे हैं वो, तो ये ये सारी चीजों को हमने फिल्म में दर्शाया है, दिखाया है, and how he faced them.
हम्म।
जैसे मैंने कहा है कि great challenges make great man, वो सारे ग्रेट चैलेंजेस भी दिखाए, बट अपना थॉट बहुत क्लियर है। It's an inspirational story. अभी महात्मा गांधी पे फिल्म बनी, बहुत बड़ी फिल्म बनी, लेजेंडरी एटनबरो ने बनाई पिक्चर, हर दुनिया के हर अवार्ड से नवाजा गया उस फिल्म को।
हम्म।
लेकिन फिर भी हिंदुस्तान में आपके पास क्रिटिक्स होंगे जिन्होंने उस समय गांधी फिल्म को भी पैन किया था, और हमारी तो बहुत ही छोटी फिल्म है, nothing compared to Gandhi and Attenborough, पर उन्होंने उसको भी पैन किया था कि भाई तुम ऑनेस्टली नहीं दिखाया, it's not a real depiction, it's not an honest depiction. लेकिन मैं जब देखता हूं तो I feel inspired. I did not learn about the great Mahatma Gandhi from my text books.
From from the text books.
I learned after I watched Attenborough's film Gandhi. That's when I realized this is the man. मुझे वो इंस्पिरेशन क्रिएट करना है, और सिर्फ भक्तों के लिए नहीं, देशभक्तों के लिए।
Vivek, इस फिल्म के लिए जो एक आपका कॉस्मेटिक चेंजेस हुए, उनके अलावा किस तरीके की रिसर्च आपने इस फिल्म के लिए की? Did you read a lot about?
बहुत, मतलब बायोग्राफी से लेके आर्टिकल से लेके करीबन हजार घंटों की फुटेज, वीडियो फुटेज, अर्ली स्टेजेस से लेके रीसेंट स्टेजेस तक, क्योंकि it span so many years ना, तो कैसे बोलते हैं, क्या बोलते हैं, कुछ शब्दों का उच्चारण हमने मैच करने की कोशिश की।
हम्म।
जब वीडियो टेस्ट किए तो शुरू शुरू में मैंने बिल्कुल मिमिक करने की कोशिश की उनको कि भाई मित्रों किस तरह से बोलते हैं, भाई और बहनों किस तरह से बोलते हैं।
हम्म हम्म।
लेकिन फिर उसमें क्या हो रहा था, कैरिकेचर बन रहा था। जो और जो आत्मा थी, जो एक एनर्जी थी, जो स्पिरिट थी कि जिस जुनून ने उनको यहाँ तक पहुँचाया है, उस जुनून को डैमेज कर रहा था।
और वो एक फाइन लाइन होती है। हम्म।
तो मैंने उसको थोड़ा पीछे रखा, हल्का हल्का सा बॉडी लैंग्वेज, जेस्चर्स, कैसे वॉक करते हैं, कैसे उनके जेस्चर्स हैं, हाथ कैसे करते हैं, और थोड़ा थोड़ा स्प्रिंकल किया, ज्यादा नहीं किया। एंड फोकस वाज कि कहीं ना कहीं वो आत्मीय शक्ति जो आँखों में छलकती है, उसे लाने की कोशिश करूँ। और इसीलिए ये सात्विक अप्रोच कि भाई रोज सुबह चार बजे तो उठना ही है, चाहे कुछ हो जाए, शूटिंग हो नहीं हो, चार बजे उठना है, पूजा पाठ ध्यान करना है और उसके बाद आगे बढ़ना है। आ, मैं वेजिटेरियन तो हूं ही, लेकिन पूरी तरह से जैसे जैन्स फॉलो करते हैं, प्याज नहीं, लहसुन नहीं, कोई भी तामसिक चीज नहीं।
हम्म
तो एक सात्विक अप्रोच मैंने लिया ही अपने लिए एज एन एक्टर। कहीं ना कहीं मैं चाह रहा था कि वो शक्ति जो आँखों में आती है ना, वो सब करने से, वो संयम रखने से, वो डिसिप्लिन रखने से पिक्चर में छलके।
लेकिन विवेक, फ़िल्म को लेकर जैसा कि आपने कहा कि कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना, लेकिन जब फ़िल्म के रशेज आए, ट्रेलर आया, उसके बाद क्रेडिट्स को लेकर कंट्रोवर्सी हुई, जावेद अख्तर साहब ने कहा कि मैं इस फ़िल्म से नहीं जुड़ा हूं, इस तरीके की कंट्रोवर्सी कहीं ना कहीं लगा कि डेलिबरेट है, ये जानबूझकर क्रिएट की गई है।
अब होती है, क्या करें, नरेंद्र भाई का स्टैचर ही ऐसा है, व्यक्ति ये व्यक्तित्व ही ऐसा है उनका कि
नहीं, अगर आप किसी को आप किसी को क्रेडिट्स में नाम दे रहे हैं तो उस व्यक्ति का उस फ़िल्म में शामिल होना जरूरी है,
हाँ तो थे वो, इसीलिए हमने क्रेडिट दिया, क्योंकि अगर हम ना दें, आपके लिखे हुए गीत के बारे में हम आपका नाम नहीं दें।
लेकिन उनसे परमिशन भी ली जा सकती थी।
हाँ, बट परमिशन हमको टी सीरीज से लेनी थी जिसके राइट्स थे, और टी सीरीज को आगे उनसे परमिशन लेना था। हमने तो राइट्स लिए। अगर मैं राइट्स लेता हूं, जिसके पास राइट्स है वो मुझे दो चीज बताता है कि भाई राइट्स मैं आपको दे रहा हूं, आप इसे रीइमेजिन कीजिए गाने को और वापस बनाइए।
हम्म।
और दूसरी बात, भाई क्रेडिट आप पक्का दे देना, क्योंकि आप म्यूजिक चेंज कर रहे हैं, लिरिक्स नहीं। तो हमने क्रेडिट दे दिया। लीगली भी साउंड है और मॉरली भी, एथिकली भी करेक्ट है। अब मैं उनके गाने पे Vivek Oberoi का नाम तो नहीं डाल सकता ना, तो हमने उनका नाम डाला, लेकिन बड़े हैं, बुजुर्ग हैं। आ, मुझे लगता है कि जावेद साहब इस देश के फाइनेस्ट पोएट्स में से एक हैं, बहुत बड़े कलाकार हैं, और हमारे लिए तो जावेद साहब की, हमारे लिए जावेद साहब की गाली भी आशीर्वाद है।
तो सोचा आपने कि फ़ोन उठाकर मैं बात कर लूं? आपने सोचा कि मैं I should just call him and,
नहीं, ना मैंने फोन किया ना उन्होंने फोन किया। उन्होंने ट्विटर पे बयान दिया और हमारे प्रोड्यूसर्स ने ट्विटर पे ही उसका जवाब दिया।
लेकिन विवेक, कहीं ना कहीं मन में ये डर तो नहीं आया कि कहीं ऐसा ना हो कि मैं अपनी ही इंडस्ट्री में कॉर्नर हो जाऊं? एक चीज जो मैंने कभी अपनी जिंदगी में पहले भी झेली है।
अदिति, मैंने डरना छोड़ दिया है, बहुत समय हो गया है, क्योंकि डर में आदमी जी नहीं सकता।
आ, मैं विश्वास करता हूँ अब डर से भागना नहीं है डर को भगाना है। फेस करना है। और मैंने इतना कुछ face किया है।
I can I can sense that grit in your eyes ना।
हाँ मैंने इतना कुछ फेस किया लाइफ में तब मैं 24 साल का था जब मैंने बहुत कुछ फेस किया बच्चा था। I am not a kid any more बहुत देख लिया ज़िंदगी I been around for 18 years मुझे पिछले 12-14 सालों से बहुत लोगों ने कहा कि भाई ये खत्म हो गया है इसका करियर अब कल खत्म होगा परसों ओबिचुरीज लिखी गई। समाप्त Vivek Oberoi का करियर समाप्त। अभी भी यहीं टिका हूँ और कर रहा हूँ काम और वो काम जो मुझे अच्छा लगता है वो काम कर रहा हूँ मैं।
विवेक, क्योंकि आप बहुत ईमानदारी से बात करते हैं इसलिए आपसे ईमानदारी से मैं एक सवाल कर सकती हूँ। जब इस फिल्म की ये फिल्म बन रही है नरेंद्र मोदी की जिंदगी पर और विवेक इसमें लीड रोल में है, बहुत सारे लोगों ने सोशल मीडिया पर लिखा, जो नरेंद्र मोदी के फॉलोअर्स हैं, जो मोदी जी के फॉलोअर्स हैं, उनको जिनको कि भक्त की आ, का टर्म दिया जाता है, उन्होंने लिखा कि नरेंद्र मोदी को अगर बड़े पर्दे पर प्ले करना है तो सलमान खान को प्ले करना चाहिए।
जी। बिल्कुल बिल्कुल।
आप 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 तक भी ये बातें आई होंगी।
हाँ तो बहुत बढ़िया होता। मैं तो सोचता हूँ कि इतना बड़ा सुपरस्टार देश का अगर इतने बड़े सुपरस्टार का रोल प्ले करते तो बहुत बढ़िया होता। मेरे लिए अच्छा नहीं होता क्योंकि मुझे अपॉर्चुनिटी मेरे हाथ से छूट जाती, लेकिन मैं वो पिक्चर ज़रूर देखने जाता। अगर सलमान खान नरेंद्र मोदी को प्ले करें, मैं पक्का जाता वो फिल्म देख।
क्या आप मानते हैं कि अगर सलमान प्ले करते तो ये मूवी एक अनदर लेवल पे बड़ी होती?
हाँ, मुझे लगता है कि आ, सलमान खान बहुत बड़े सुपरस्टार हैं इस देश के, लेकिन मेरे लिए इस देश में सबसे बड़ा सुपरस्टार नरेंद्र मोदी है। मुझे लगता है कि उनकी पॉपुलैरिटी को कोई नहीं मैच कर सकता है। तो उनके नाम की फिल्म हो तो वो मेरे फैंस नहीं हैं जो देखने आ रहे हैं, वो नरेंद्र मोदी जी के फैंस हैं जो देखने आ रहे हैं। तो I am, मैं कोई भ्रम में नहीं हूं, मुझे बहुत क्लियर है। इसलिए जब लोग मुझे बोलते हैं आप उन्हें हीरो बना रहे हैं, मैं हंसता हूं। मैं बोलता हूं वो ऑलरेडी इतने बड़े हीरो हैं, करोड़ों लोगों के हीरो, पूरे विश्व में हीरो हैं, मुझे क्या बनाना है उनको। नरेंद्र मोदी जी को इस फिल्म की जरूरत नहीं है। इस फिल्म को प्रेरणा के तौर पर नरेंद्र मोदी जी की जरूरत है।
विवेक, आपने विवेक, इस फिल्म के बारे में आपने मोदी जी से बात की, अब आप चाहते हैं ये मूवी आप उन्हें दिखाएं, क्योंकि मैं ये जानती हूं कि आप आपकी उनसे बातचीत हो सकती है और आपको कहीं ना कहीं उनका आशीर्वाद मिला जरूर होगा।
तो जैसे इस फिल्म का क्लाइमैक्स सस्पेंस है, हम इस सवाल को भी सस्पेंस में छोड़ देते हैं।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए Vivek.
Thank you Aditi.
फिल्म के लिए बहुत बहुत मुबारकबाद, और ये जो नए विवेक को हम देख रहे हैं इसके लिए आपको बहुत बहुत मुबारकबाद, जिस तरीके से आपने अपनी शख्सियत को बदला है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, लोग उनको आलोचना के कटघरे में रखते हैं, लोग उनको तारीफ देते हैं, ठीक उसी तरह विवेक की भी आलोचना होती है, कुछ लोग उनकी तारीफ करते हैं, लेकिन सच यही है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जितने बड़े हीरो हैं, उनको बड़े पर्दे पर प्ले कर कर विवेक को भी लगता है कि वो एक बड़े हीरो हैं, क्योंकि उनको जिंदगी में ये एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी मिली है। उम्मीद करते हैं कि विवेक को जितनी इस फिल्म से उम्मीदें हैं।